सो now Brightcom group अब देखिए छब्बीस रुपये पचास पैसे पर क्लोजिंग हो चुकी है। दो परसेंट की आज हमें गिरावट देखने को मिली है और कल अच्छी तेजी के बाद आज हमें दोबारा यहाँ पर स्लिप करता हुआ दिखा है स्टॉक है। लेकिन इस गिरावट में एक बड़ा रोल निभाया है आईटी ने, जो कि मैं लगातार आपको बताते जा रहा हूँ कि आईटी के अंदर अगर गिरावट आएगी या मार्केट के अंदर गिरावट आएगी तो फिर प्रॉब्लम यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आएगी, उसका इंपैक्ट कहीं ना कहीं दिखेगा। लेकिन बहुत बड़ा इंपैक्ट देखने को नहीं मिला है, ये सबसे बढ़िया बात है। आप प्रॉब्लम में नहीं आए हैं इस वक्त। और आज देखने वाली बात थी, आज बहुत लंबे समय बाद, बहुत लंबे मतलब छः सात महीने अगर आप छोड़ दें, आज आपको देखने को मिला है पूरे दिन में ninety eight lakh eighty five thousand five hundred fifty four quantity यहाँ पर ट्रेडेड हुई है, वॉल्यूम यहाँ पर हुआ है एनएसई में, ठीक है, बीएसई में तो और भी कम होगा। तो ये आज आपको देखने को मिला है और क्लोजिंग हुई है ऑलमोस्ट छब्बीस रुपये पैंतालीस पैसे पर। तो यहाँ पर अच्छी क्लोजिंग ही इसको बोला जाएगा क्योंकि इसका एक रीज़न है और वो रीज़न भी मैं आपके सामने रखूँगा। इसके साथ साथ shareholding pattern के ऊपर बहुत लोग जानना चाहते हैं क्योंकि आज बहुत ज़्यादा यहाँ पर ना बातें हो रही हैं कि लास्ट डे है shareholding pattern का। तो क्या ये एक अकेली कंपनी है, अगर इसका shareholding pattern आज शाम तक नहीं आया तो क्या ये प्रॉब्लम में आ सकते हैं? ये मैं आपको दिखाता हूँ कि मार्केट के अंदर कितनी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, उनके shareholding pattern अभी तक नहीं आए। तो shareholding pattern के ऊपर ना आप प्रॉब्लम मत क्रिएट करिए। इन्फोसिस लिमिटेड आप देखिएगा, टीसीएस के अभी अभी अपडेट हुए हैं क्वार्टर, ये आपका shareholding pattern इन्फोसिस का नंबर्स आ गए क्यू वन के, लेकिन अभी तक आपके सामने shareholding pattern नहीं आया। अब आप बात करिएगा कि ये एक बहुत बेकार कंपनी है क्या, जब इनको तो सबसे पहले shareholding pattern लाने चाहिए था। यहाँ पर यही हुआ है कि भैया यहाँ पर रिलायंस, रिलायंस तक के यहाँ पर ना shareholding pattern अभी तक नहीं आए थे। अभी आज आ गए होंगे, आ गए होंगे, ये तो पता नहीं। मैंने देखा था दो तीन दिन पहले, शायद उनका shareholding pattern अभी तक अपडेट नहीं हुआ था। इसके साथ साथ इन्फोसिस आपके सामने जीता जागता सबूत है। यहाँ पर अगर आप बीएसई की साइट पर जाएंगे वहाँ पर भी आपको shareholding pattern अपडेट नहीं मिलेगा क्यू वन का। तो अभी बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनियों तक के अभी shareholding pattern नहीं आए हैं, तो इस बात का ध्यान रखिए। shareholding pattern पर कोई बड़ा इशू क्रिएट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ पर shareholding pattern जल्द से जल्द आने वाला है, टाइम हो चुका है। हो सकता है कि आज लास्ट डेट हो भैया, यहाँ पर ना निकल रहा हो, लेकिन अभी तक इन्फी तक के यहाँ पर ना shareholding pattern अपडेट नहीं किया गया है। shareholding pattern अपडेट हो रहे हैं। तो आप कहें shareholding pattern पर कोई बहुत बड़ा इशू है, ऐसा नहीं देखने को मिलता है। बहुत सारी कंपनियां हैं जिनके नहीं आए। अगर आप ये कहते हैं कि मार्केट में सबके shareholding pattern आ गए, इनके अभी तक आए नहीं है, तो फिर एक डाउट वाली बात थी, तो फिर एक प्रॉब्लम हो जाती, ये तो बात है। एक और मैं आपको एडवाइस दूंगा, कि आप ना टेलीग्राम चैनलों से थोड़ा सा दूर रहें, ज़्यादा बेहतर है, सतर्क रहें, अलर्ट रहें। बहुत सारे टेलीग्राम चैनल से बिल्कुल गलत तरीके से वर्क कर रहे हैं, वो उनका नाम तो नहीं पता, अभी अभी कुछ नए अपडेट आए हैं कि उधर पेनल्टी वेनल्टी लगी है, तो आप प्लीज़ यहाँ पर ना खुद को सेफ रखें। ये मार्केट आप सोचें कि बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा नहीं है, मार्केट अच्छा है, मार्केट में काम कर रहे लोग अच्छे नहीं हैं, कहाँ कौन दुश्मन है आप पहचान भी नहीं पाएंगे। तो आप इसको, इसको थोड़ा सा सीरियसली लीजिए, हर टेलीग्राम चैनल पर भरोसा मत करिए, ज़्यादा बेहतर यही है टेलीग्राम चैनलों से दूर रहें। अगर आपको कोई फालतू की एडवाइस देने की कोशिश करे, आप उसकी एडवाइस पर मत जाइए। अगर वो सर्टिफाइड है, बिल्कुल सर्टिफाइड है, तो आप देखिएगा, क्योंकि ना ये बातें खुलेंगी नहीं। जब सेबी आगे बढ़ती है तब जाकर कहीं ना कहीं बातें खुलती हैं, तब जाकर पता चलता है कि ये टेलीग्राम चैनल ऐसा था या ये इंसान इसने फ्रॉड कर दिया। तो ये यहाँ पर ना तब निकल के आती, तब आप कहते हैं अरे भैया फ्रॉड हो गया। तो उससे पहले यही है कि आप अपने आप को बचाव रखें, ज़्यादा बेहतर है। इसके साथ साथ देखिए शेयर यहाँ पर ना shareholding pattern के ऊपर आपको इशू बनाने की जरूरत नहीं। अगर वाकई में इशू होता मैं आपसे कह देता, क्लियरली मैं आपके सामने रख देता। देखिए मैं आपको बता दूं, कंपनी की हर चीज़ अच्छी नहीं है, ये आप भी जानते हैं, ये हम भी जानते हैं और ये हम जानते हैं एक डेढ़ साल से, इसमें कोई नई बात नहीं है। कंपनी देरी करती है और ये इनका खामियाजा इनके खुद के ऊपर है, ठीक है ना। अट्ठारह परसेंट आप होल्ड कर रहे हो प्रमोटर, अट्ठारह परसेंट के हिसाब से आप देखिए अगर इनकी वैल्यू डाउन जाएगी, इनके खुद के पास पैसे नहीं बचेंगे, ठीक है ना। इनकी, इनके क्या पै-, इनका जो वैल्यू है वो क्या है, कंपनी की, अ, जो प्रमोटर की जो वैल्यू है, प्रमोटर की कंपनी के शेयर सही है, सिंपल सी बात है। जब इनका शेयर ही ठीक ठाक का वर्क नहीं करेगा, इनके ऊपर सीधा सीधा इम्पैक्ट पड़ेगा। खाते रहिए दाल रोटी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, उतना तो सबका चल ही जाता है। कुछ अच्छा करना है तो आपको सुधरना पड़ेगा, तो वो सुधार धीरे धीरे आ रहा है, देख रहे हैं। एटलीस्ट shareholding pattern में तो देर हुई है, लेकिन बाकी जो इश्यूज थे शो, शो कॉज नोटिस के तौर पर अगर देखें तो वो फाइनली जमा हो चुके थे टाइम पर, तो वो एक अच्छी बात है। अगर वो टाइम पर जमा नहीं होते, Brightcom ग्रुप की लंका लग जाती, बसता ही नहीं है। इवन मैं भी आपको एक थोड़ी सी बात बता दूं, देखिए प्राइस जो है वो कंसोलिडेट कर रहा है। अच्छी बात यह है कि टूटे ना, ये आप कहिए, क्योंकि आज IT में इतनी भारी गिरावट थी, आप सोच सकते हैं कि bcg में ऑलरेडी आप जानते हैं कितना वॉल्यूम क्रिएट हो जाता है। आज उस लिहाज से देखें ना, IT के इतनी बड़ी गिरावट के बाद आज bcg पर इतना बड़ा इम्पैक्ट हमको देखने को नहीं मिला। ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। थोड़ा सा ही सही लेकिन स्ट्रॉन्ग है Brightcom ग्रुप, पहले जैसा नहीं रहा, पहले जैसा नहीं रहा ये तो समझ में आता है। लेकिन फिर भी मैं आपसे कहूँगा कि जो कंसोलिडेशन चल रहा है, ऐसा लग रहा है कि आपको क्या, आपका भरोसा जो है वो डगमगा रहा है, इवन मेरे ऊपर भी। देखिए, ये कोई गलत बात नहीं है। आप ये भी देखिए कि हम लोग कितनी कितनी जगह पर सही हुए हैं। सिंपल सा लॉजिक है, नौ रुपये पर मैं आपसे कहता रहा लगातार, नई खरीदारी मैंने कहा था जो होल्ड कर रहे हैं वो नई खरीदारी स्टॉप कर दीजिए यहाँ पर, क्योंकि नई खरीदारी आप लोग कह रहे थे मैं और खरीद लूँगा, मैं और खरीद लूँगा, मैंने कहा था आप मत खरीदे। नए इन्वेस्टर हैं, उनके पास सिर्फ नौ रुपये का रिस्क है, आपको खरीदना है आप खरीद लो, क्योंकि आपको सिर्फ और सिर्फ नौ रुपये में वो स्टॉक मिल रहा है। आपके पास जो रिस्क है वो सिर्फ नौ रुपये का है, नौ रुपये पर शेयर का। बाकी जो पुराने निवेशक हैं उन्होंने किसी ने छब्बीस पर ले रखा है, तीस पर, पैंतीस, चालीस, पचास, सत्तर, सौ, एक सौ दस, ऐसे ऐसे प्राइसेस पर ले रखा है। सिंपल सी बात है, रिस्क उनके लिए बहुत बड़ा। तो ये मैं आपको शुरू से समझाता रहा हूँ। तो वही बात है ना कि यहाँ पर ना हम लोग जगह जगह सही निकले, लेकिन अभी क्या है कि सिक्का भी चल नहीं रहा है। सिंपल सी बात है, कंसोलिडेशन चल रहा है। कंसोलिडेशन में क्या होगा, क्या इम्पैक्ट होगा मार्केट का, ये भी आगे का ना हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल गलत हो गए, तो गलत मत ठहराइए। यहाँ पर सिंपल सी बात है, यहाँ पर थोड़ा सा स्टॉक को संभलने दीजिए। यहाँ पर संभला रहे ना इस गिरावट में, इस मार्केट की गिरावट में, आपके लिए ही अच्छा होगा कि ये स्टॉक एक जगह पर बना रहे। सिंपल सी बात है, नौ रुपये ज़्यादा बेहतर था, या अब आप आ चुके हैं छत्तीस के लेवल देख लिए, अभी स्टॉक छब्बीस रुपये पर है, दस रुपये डाउन है और जो हाईएस्ट लेवल है उस, उस जगह से। तो आप ये देखिए नौ रुपये ज़्यादा बेहतर था या छब्बीस रुपये, छब्बीस रुपये ज़्यादा बेहतर। तो स्टॉक यहाँ पर आपका कैसे भी करके कंसोलिडेशन में रहे, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। एक अच्छी जगह प्लेस्ड रहे, मूविंग एवरेज से ऊपर रहे, इससे बढ़िया अच्छी बात नहीं होगी। अदरवाइज़ क्या अच्छा लगता है कि stock lower to lower circuit चलता रहे, अपर टू अपर सर्किट चलता रहे, ये अच्छी बातें नहीं है। हमें धीरे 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 ना एक अच्छी खासी तेज़ी मिल जाए वो ज़्यादा बेहतर है। तो ऐसे टाइम पर ये कैसे भी करके संभला रहे, ये हमारे लिए ज़्यादा बेहतर होगा। और म्यूचुअल फंड अगर देखिए, आप एक अच्छे स्टॉक में देखेंगे, क्या देखेंगे, म्यूचुअल फंड की बाइंग, म्यूचुअल फंड का कितना है, एफ I S का कितना है। मैं एफ I S को छोड़ देता हूँ क्योंकि एफ I S पर ना हम लोग शुरू से बात करते आए हैं। मैं तो सिर्फ और सिर्फ म्यूचुअल फंड को दे रहा, देख रहा हूँ, क्योंकि म्यूचुअल फंड ने ना हमें उस वक्त चीज़ें समझाई जब चीज़ें समझ में नहीं आ रही थी। सिंपल सी बात है, क्या म्यूचुअल फंड आपको कुछ भी शेयर बेचते हुए देखे? नहीं देखे। क्या उनका इंटरेस्ट बढ़ रहा है? बिल्कुल बढ़ रहा है। तो हमें एक अच्छे स्टॉक के अंदर अगर हमें कुछ इंडिकेटर छांटने हैं तो हम तो यही देखेंगे ना, तो वो हमारे सामने है। बाकी रही बात निफ्टी आईटी में, आपके लार्ज कैप हो, आपका मिड कैप हो, कोई भी पैसा बना के नहीं देगा। पहले ही मैंने आपसे कह दिया था, जब ये टीसीएस इन्फोसिस भाग रहे थे ना, लगातार रोज भाग रहे थे, रिजल्ट्स के बाद टीसीएस भागा, आपका यहाँ पर ना बा, बाकी जो एसएल टेक है वो भागे। मैंने आपसे सिंपली कह दिया था ये रिजल्ट्स बिल्कुल भी ठीक नहीं है। यहाँ पर आप क्वार्टर दर क्वार्टर ही आप यहाँ पर ना एनालाइज करिए, ईयर ऑन ईयर क्वार्टर मत करिए। मार्केट में जो एनालिस्ट हैं, जो टॉप एनालिस्ट हैं टीवी पर हैं, वो सिर्फ और सिर्फ मार्केट को चलाने की बात करेंगे। मार्केट को कोई गिरता देखना नहीं चाहता, मार्केट को कोई फंडामेंटल चलना नहीं चाहता, ठीक है ना। हर तरीके से अगर आप देखें, हर इंसान का, इंसान का एक अपना इंटरेस्ट है, वो अपने इंटरेस्ट से वर्क करता है। वो कहे, आप कहें ना, सौ बात की एक बात है, फेवर में कोई नहीं बोलेगा। तो वही सिंपल सी बात है कि निफ्टी आईटी में जो तेज़ी हो रही थी वो बिल्कुल भी सटीक नहीं है। और मैंने आपसे कह दिया टीसीएस ना, टीसीएस इन्फोसिस ये चार दिन तेज़ी होगी, पाँचवें दिन छठवें दिन जो तेज़ी इन्होंने करी है वो सब गायब हो जाएगी, क्योंकि इनके नंबर जो है ना वो फ्लैट है, ग्रोथ नहीं है। ग्रोथ जब स्टॉक के अंदर है ही नहीं तो हम आगे ग्रो कैसे करेंगे? ये सिंपल सी बात है। अच्छा हुआ कि अब अगर आप देखें तो नेगेटिव ग्रोथ नहीं है। जब नेगेटिव ग्रोथ अगर आ गई ना गलती से, तब क्या होगा, ये एक सोचने वाली बात है। और मिड कैप आईटी से आप दूर ही रहें। मिड कैप में जो बहुत ज़्यादा महंगे स्टॉक्स है या लार्ज कैप में आपके बहुत ज़्यादा महंगे स्टॉक्स हैं, उनसे दूरी बना के रखिए, पैसा वहाँ पर नहीं बनेगा, रिस्क बहुत ज़्यादा है। और इन्फोसिस में आप देखिए क्या हुआ, ये सारी की सारी चीज़ें ना प्रेडिक्ट हम लोग कर चुके हैं, हम लोग जानते थे, इसीलिए थोड़ा सा कंसर्निंग थे कि कैसे भी करके ऐसी गिरावट से पहले स्टॉक चल जाए, कैसे भी करके तीस रुपये हो जाए। हालांकि वो हुआ नहीं, लेकिन आप देखिए कि प्रिडिक्शन जो है ना वो बिल्कुल सटीक एकदम आते हुए दिखेगी है। मिड कैप की आप बात करें, मिड कैप आईटी में गिने चुने शेयर्स हैं जो कि सस्ते होंगे, गिने चुने, बाकी सब महंगे हैं, अपने इंडस्ट्री पी से डबल पर वर्क कर रहे हैं। तो कैसे आप किस ग्रोथ की बात कर रहे हैं? आप दो तीन परसेंट की ग्रोथ को आप ग्रोथ कहते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। नंबर्स तो इनके फ्लैट हैं, गाइडेंस इनकी देखिए कितना ज़्यादा लो कर दी है, गाइडेंस आपने डेढ़ परसेंट के आसपास की ग्रोथ कर दी है, तो फिर सिंपल सी बात है, स्टॉक टूटेगा नहीं तो क्या होगा। देखिए आज बीसीजी में क्या हुआ है, आज स्टॉक ने ना 200 डेमा से ही सपोर्ट लिया है। अब देखिए ये जो रेड लाइन है ये कोशिश लगातार कर रहा है, ऐसी बात नहीं है कि ये कोशिश नहीं कर रहा है, लगातार कोशिश जारी है। स्टॉक कैसे भी संभलने की कोशिश कर रहा है, कैसे भी करके एक रेंज में बनने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर पता है कि अब चीज़ें वैसी नहीं है। आप कहें कि आप कहें कि वापस उधर की तरफ हम जाएंगे, भाई कैसे जाएंगे, प्रॉब्लम्स वो अब इस वक्त नहीं है, सिंपल सी बात है। हालांकि मार्केट की वॉलेटिलिटी का कुछ नहीं कह सकते, मार्केट में वॉलेटिलिटी हो सकता है कि टॉप बन गया हो, लोग मानने को तैयार नहीं है कि मार्केट में आपके नंबर्स अच्छे नहीं है, आप तेजी पर तेजी करे जा रहे हैं, पैसा पैसा ही होता है, पैसा जहां पर झोंका जाएगा वो चीज़ चलेगी, आप फिर आपके कहने से कुछ नहीं होगा, ये है। लेकिन फैक्ट क्या है कि नंबर्स अच्छे नहीं है, रिजल्ट्स अच्छे नहीं आ रहे हैं कंपनियों के। बस आपके यहाँ पर ना आप बात करें बैंकिंग में, बैंकिंग में जो स्टॉक सस्ते हैं बस वही चलेंगे, लेकिन आईटी में तो दिख नहीं रहा है बिल्कुल भी कुछ। बाकी आपका इन्फोसिस, ओ सॉरी आपका बीसीजी जो है उनकी ऑलरेडी गाइडेंस आ गई है। तो अभी यहाँ पर ना आप देखिए कि क्या हुआ है, टू हंड्रेड डेमा से सपोर्ट लिया है।
टू हंड्रेड एमा से। तो यही मैं आपको स्ट्रॉन्गनेस की बात कर रहा हूँ कि टूटना होता तो आज टूट जाते भाई, लेकिन आज हम बचे हुए हैं। हो सकता है मंडे को ओपनिंग हो, ये कैसे दिन इन बदल जाए भाई इनके, ये कैसे भी लेवल्स निकाल दे तो ही हमारे लिए बेटर होगा। अदरवाइज़ चीज़ें ना बस वही है कि इधर ही हम घूमते रहेंगे, यही हमको देखने को मिल रहा है। टू हंड्रेड डेमा के ऊपर है, ज़्यादा बेहतर है, आपका फिफ्टी डेमा भी इधर ही आ चुका है। यहाँ पर रेंज बस ध्यान रखिए, चौबीस रुपये सत्तर पैसे, बाईस रुपये दस पैसे, ये रेंज डिमांडिंग रेंज है। इसके साथ साथ मैं तो आपसे यही सजेस्ट करूँगा कि लोग बहुत डरे हुए हैं, अगर आपको डर लग रहा है आप एक स्टॉप लॉस मेंटेन करिए। ये लेवल अगर टूटता है, आपने जो सोच रखा है उस लेवल से आप हट जाओ, ठीक है ना, सिंपल सी बात है। फिर चाहे स्टॉक घूमे इधर जाए उधर जाए, कोई मतलब कोई लेना देना नहीं है। लेकिन आपका एक स्टॉप लॉस आपके पास होना चाहिए। अगर आपको डर लग रहा है, आपको गेन्स को अपने ना कन्वर्ट करना है आपको कैश में, तो बस सिंपल सी बात है, एक स्टॉप लॉस ही आपके लिए जरिया है, तो वो आप अपनी स्ट्रेटजी बना के चलिए। सो उम्मीद है आप इस बात को समझे होंगे। shareholding pattern के ऊपर इतना इशू मत बनाइए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी तो बहुत सारी कंपनियों के नहीं आए हैं, कोई अगर इशू बना रहा है कोई मतलब नहीं है भाई। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।